साथियों नमस्कार। एक छोटी सी motivational स्टोरी के साथ आज की बात की शुरुआत करता हूं। साथियों, अगर आपको मालूम है या नहीं है ये तो मुझे पता नहीं, पर एक बात नेट पर जाकर आप सर्च जरूर करना कि जो शेर भागता है उसकी अधिकतम रफ्तार है अट्ठावन किलोमीटर प्रति घंटा, और जो हिरण भागता है उसकी रफ्तार अधिकतम है नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा। उसके बावजूद भी हिरण को शेर पकड़कर मार डालता है। यहाँ पर साथियों खेल स्पीड का नहीं है, यहाँ पर खेल है कॉन्फिडेंस का। जब हिरण आगे भागता है तो उसको बार बार डर ये लगता है कि शेर उसको जो है पकड़ लेगा, वो रुकता है, पीछे देखता है, तो यहाँ पर क्या हो गया, स्पीड ब्रेकअप, और शेर जो है वो कॉन्स्टेंटली आगे भाग रहा है। तो कुल मिला के कहने की बात यह कि जब भी आप कोर्ट केस लड़ते हैं, चाहे आप लड़का है चाहे लड़की है, तो आपको ये लगता है कि विपक्षी शेर की तरह जो है पीछा कर रहा है। आपकी स्पीड अच्छी होने के बाद भी आप बार बार घबरा जाते हैं और पीछे मुड़ के देखते हैं कि कहीं ऐसा नहीं मुझ पर काउंटर केस कर दे, कहीं ऐसा नहीं मुझ पर ये वाला मुकदमा कर दे, कहीं ऐसा नहीं ये हो जाए, कहीं ऐसा नहीं ये हो जाए। तो इस चक्कर में बार बार जो है आप अपने रिदम को, आप अपनी स्पीड को जो है ब्रेकअप करते हैं और अल्टीमेटली जीते जिताए मामले को भी आप हार जाते हैं। तो साथियों, हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि विपक्षी क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, ये हमें केवल वॉच करना है, पर भागते समय नहीं जब हम आराम कर रहे हों। पर जब हम भाग रहे हैं तब हमें पीछे मुड़ के नहीं देखना है, हमें ये नहीं देखना है कि उसकी रफ्तार क्या है और हमारी रफ्तार क्या है, हमें अपनी स्पीड से जो है लगातार भागते रहना है, तभी जो है वो जीत संभव है। तो साथियों, उम्मीद करता हूं कि इस वीडियो ने आपको मोटिवेट किया होगा। अगर मोटिवेट किया तो उसे लाइक और शेयर जरूर कर दें और मेरे YouTube channel SONI ARENA LAW LECTURE SERIES को सब्सक्राइब कर दें। साथियों, जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।